Even as the political situation in Maharashtra continues to be ambivalent, I have with me Maharashtra Congress President Nana Patole. Nana Patole ji, हम देख रहे हैं कि महाराष्ट्र में लगातार जो राजनीतिक परिस्थिति है वो डामाडोल है। अभी तक कैबिनेट एक्सपेंशन हुआ नहीं है, शिंदे गुट उसका इंतजार कर रहा है, कैबिनेट पोर्टफोलियो एलोकेशन नहीं हुआ है, जिसकी वजह से ऐसे लग रहा है कि काफी टेंशन है सरकार में। इस वक्त महाराष्ट्र की राजनीतिक सिचुएशन पे आपको क्या कहना है?
महाराष्ट्र का अगर इतिहास हम देखें, पहले कभी भी इस तरह की परिस्थितियां नहीं हुई। पहली बार बीजेपी को 105 एमएलए लोगों ने चुन के दिए और तभी से ये महाराष्ट्र में परिस्थिति पैदा हो चुकी है। महाराष्ट्र की जनता ये सोच रही कि हमने गलती की है कि बीजेपी को हमने चुन के दिया। आपने देखा होगा कि आ, किस तरह से महाविकास आघाड़ी की सरकार गिराई और सरकार गिराने के बाद ईडी की सरकार बनी, एकनाथ शिंदे और फडणवीस की सरकार बनी, मंत्रिमंडल का पूरा विस्तार नहीं हुआ, एक एक मंत्री छह छह जिले के पालक मंत्री बने रहे और एक सवा साल पूरा इसमें हुआ। और ऐसे समय में और एक एक्सपांशन उनने किया, Ajit Pawar का गुट यानी एनसीपी को तोड़ा और उसमें एक और नौ मंत्री का मंत्रिमंडल विस्तार किया, लेकिन अभी तक मंत्रियों के खाते का आ, उनको पोर्टफोलियो दिया गया नहीं। इसका मतलब है कि महाराष्ट्र में ये अस्थिरता बीजेपी जानबूझकर बना के रखना चाहती है और जनता के प्रश्नों को डाइवर्ट करना चाहती है और इसलिए ऐसी गलत सरकार, ये इससे कानून व्यवस्था बिगड़ चुकी है महाराष्ट्र की, क्योंकि प्रशासकीय व्यवस्था के ऊपर उसकी कोई लगाम नहीं है और कानून व्यवस्था बिगड़ने की वजह से महाराष्ट्र में एक तनाव बना हुआ है। किसान परेशान है, चार गुना किसानों की आत्महत्या बढ़ी है, महंगाई का तो ठिकाना नहीं है और बेरोजगारों के प्रश्न और ज़्यादा जटिल बनते जा रहे हैं, गरीबों के प्रश्न जटिल बनते जा रहे हैं। और ऐसे समय में राष्ट्रपति राजवट अगर लगती है तो मुझे लगता है कि ये सरकार को इस बहाने निकल जाएगी तो लोग भी एक इस परेशानी से मुक्त हो जाएंगे। और इसलिए कांग्रेस की तरफ से हम मांग करते कि राष्ट्रपति राजवट महाराष्ट्र में लागू होना चाहिए।
आप बहुत बड़ी मांग कर रहे हैं। दूसरी तरफ Ajit Pawar जो कि सरकार से आके जुड़ गए हैं, वो कह रहे हैं कि विकास के लिए वो सरकार से आके जुड़े हैं, प्रोग्रेस है, मोदी हैं तो इसलिए देश आगे बढ़ेगा, इस वजह से वो आके जुड़े हैं। आप कैसे देखते हैं?
मोदी है तो मोदी देश बेच के देश चला रहे, विकास नहीं कर रहे, ये तो स्पष्ट हो चुका है। जिस भ्रष्टाचार की बात मोदी जी करते थे तो भ्रष्टाचारी लोगों को जमा कर कर अपने पार्टी में मंत्री बना, अपने सरकार में मंत्री बनाना, उनको डर बताना, भ्रष्टाचार के जो पैसे जमा किए उससे किस विधायकों को खरीदना, उसको ऑपरेशन लोटस बोलते हैं। तो इसका मतलब है कि Ajit Pawar अगर विकास की बात करते हैं तो क्या अपोजिशन लीडर रहते हुए जनता के प्रश्न उसमें भी छुड़वा सकते हैं। लोगों के सवाल खड़े हो तो सरकार को जवाब देना पड़ेगा, प्रश्न छुड़ाना पड़ेगा। लेकिन ईडी का डर है, सीबीआई का डर है, और खुद शरद पवार जी ने कहा है और लिस्ट पढ़ के बताइए कि किसके किसके ऊपर ईडी और सीबीआई की कार्रवाई थी, उसमें ये सब लोगों के नाम है। तो हमें बोलने की जरूरत नहीं है, हमें आरोप लगाने की जरूरत नहीं है, लेकिन केंद्रीय सरकार, नरेंद्र मोदी की सरकार, बीजेपी लोगों को डराकर भ्रष्टाचार का एक बड़ा खेल कर कर इस तरह के दूसरी पार्टियों को, अपोजिशन को तोड़ने का काम करती है और उस आधार पर सरकार बनाती है। तो ये जो खेल है वो एक तानाशाह प्रवृत्ति जो है और डेमोक्रेसी में सबसे घातक है, और इसलिए ये ऐसी व्यवस्था अब देश में नहीं रहना चाहिए। और ajit pawar कुछ भी बताए विकास विकास का, ये हमें सबको पता है, मीडिया को भी पता है कि ajit pawar का विकास कौन सा है, उनके सभी साथियों का कौन सा विकास है, ईडी का डर है या सीबीआई का डर है, सबको पता है।
एक आखिरी सवाल ये है नाना भाऊ कि आप कह रहे हैं ईडी का डर है, लेकिन अभी इस वक्त सरकार कह रही है कि उनके पास 200 से ज्यादा विधायक हैं, इससे ज्यादा स्थिर सरकार हो नहीं सकती। तो क्या आपको लगता है कि ये सरकार स्थिर रहेगी और स्थिरतापूर्वक काम कर पाएगी अगले एक साल?
मेरा यही सरकार को सवाल है कि तुम 10 दिन हो गया, तुमने मंत्रिमंडल का विस्तार किया, तुमने पोर्टफोलियो क्यों नहीं दिया? अस्थिरता है सरकार, तुम्हारे पास आंकड़ा बहुत बड़ा होगा, लेकिन सब टुकड़ों में है, और टुकड़ों में है तो सबको मलाई चाहिए और मलाई के लिए झगड़ा चल रहा है। सरकार अगर बहाना करती कि हमारी स्थिर सरकार है तो फिर तुम पोर्टफोलियो क्यों नहीं देते, तुरंत मंत्रिमंडल का विस्तार क्यों नहीं करते, क्यों मंत्रिमंडल में अभी भी जगह खाली रखी है? सरकार को डर है कि जिस दिन हमने ये करेंगे तो सरकार गिर जाएंगे। ये राक्षसी बहुमत है, ये भ्रष्टाचार से और डर के वजह से ये बनाया हुआ बहुमत है, ये एक्चुअली बहुमत नहीं है, और ये खुद बीजेपी जानती है और इसलिए वो बंदर का खेल खिला रहे हैं। और लेकिन इसमें जनता का नुकसान हो रहा है, ये बीजेपी भूल रही है और इसी में उनको जनता सबक सिखाएंगे।
इस सब में congress सबसे बड़ी पार्टी उभर के आई है अभी महाराष्ट्र में ऑपोजिशन के तौर पे, तो क्या लीडर ऑफ ऑपोजिशन पोजीशन अब congress क्लेम करेगी और congress की अगली स्ट्रैटेजी क्या रहेगी महाराष्ट्र की राजनीतिक परिस्थिति को देखते हुए?
देखो, अपोजिशन लीडर तो आज स्पीकर ने भी कहा है और वो एक प्रोसेस है कि अपोजिशन में जिसके ज़्यादा विधायक होते हैं उसी का अपोजिशन लीडर होता है। वो आज स्पीकर ने भी उसको कहा है और ऑलरेडी वो प्रोसेस है। तो आज 45 एमएलए congress के विधानसभा में, तो अपोजिशन में सबसे बड़ी पार्टी congress है। तो दावा तो हमारा ही होगा, हमारा ही, अ, कांग्रेस पार्टी का ही अपोजिशन लीडर होगा, तो उसमें कोई दो मत नहीं।
और इसे कैसे देखते हैं आप, इस परिस्थिति में कांग्रेस की स्ट्रेटेजी क्या रहेगी राज्य में?
हमें कल ही हम हमारे, अ, राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी और राहुल जी और हम पूरे राज्य के सब प्रमुख नेता हम लोग के साथ मीटिंग हुआ और पूरा एक स्ट्रैटेजी हमने महाराष्ट्र के राजनीति की बनाई है। आपको याद होगा कि तेलंगाना भी केसीआर बहुत अपनी, अ, यहाँ आकर महाराष्ट्र मीटिंग के लगाता था कि मैं ये करूँगा, उसकी वो उनके तेलंगाना में उनकी हालत खराब हो गई। कांग्रेस वहाँ पे बड़ी पार्टी और बहुमत की तरफ आ रही है, ऐसा जनमत वहाँ पर है। तो मूल सब्जेक्ट है कि, अ, तेलंगाना हो, छत्तीसगढ़ हो, मध्य प्रदेश हो, राजस्थान हो, सभी राज्यों में कांग्रेस बहुमत की सरकार ला रही है और ये लोगों का आशीर्वाद कांग्रेस के प्रति है। तो महाराष्ट्र में भी ये राज्यों से भी अच्छी हम लोग, अ, भूमिका निभाएंगे और राज्य की जनता को न्याय देने वाली कांग्रेस की सरकार हम बनाएंगे, जिसमें किसान भी होगा, गरीब भी होगा, हमारा युवा भी होगा और सर्वकष विकास की जो भूमिका जनता को होती है वो कांग्रेस पार्टी महाराष्ट्र में देगी। और उस आधार पर हम लोग, अ, हमारा, अ, जो मेमोरेंडम है वो भी हम पब्लिक के सामने रखेंगे और उसको पूरा करेंगे। यह भूमिका कांग्रेस पार्टी की है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। So this was Nana Patole saying that you know Ajit Pawar has come due to the fear of the central agencies and that Congress will take up the demand for imposing President's rule in Maharashtra.